नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आपका मेरे चैनल Guruji Sadhna Kendra पर हार्दिक स्वागत है। तो आज मैं फिर उपस्थित हूँ mahalakshmi yogini sadhana की चर्चा को लेकर, क्योंकि मेरे पास कई साधकों के कमेंट आते रहते हैं कि भैया हम साधना करते हैं लेकिन हमें साधना में संघर्ष बहुत करना पड़ता है और जब हमारी साधना पूर्ण होने के नज़दीक होती है तो कुछ ना कुछ हमारे साथ ऐसी घटना हो जाती है कि हमारी साधना खंडित हो जाती है या फिर हमें उस साधना को छोड़कर मजबूरी में किसी काम से हमें जाना पड़ जाता है। तो हम हम जो भी साधना करते हैं तो हम हमें संघर्ष बहुत करना पड़ता है। तो ऐसे ऐसे साधकों के कमेंट आए थे, तो साधकों ने कहा कि कोई ऐस, ऐसी साधना की हमें जानकारी दीजिए जिसमें संघर्ष ना करना पड़े और शुरुआती दिनों में ही उस साधना से हमें अच्छे परिणाम देखने को मिले। ऐसे साधकों को मैंने सुझाव दिया कि mahalakshmi yogini की जो साधना है वो एकदम परफेक्ट साधना है, क्योंकि mahalakshmi yogini sadhana में इतना संघर्ष नहीं करना पड़ता जितना कि अप्सरा यक्षिणी की साधना में संघर्ष करना पड़ता है। क्योंकि mahalakshmi yogini की जो साधना है वो धन और ऐश्वर्य को देने वाली साधना है। और आजकल लोगों को क्या चाहिए, लोग साधना क्यों करते हैं? धन और ऐश्वर्य के लिए ही ज़्यादातर लोग साधना करते हैं और पर ब्रह्म को जानने की जिज्ञासा और मुक्ति के लिए साधना तो बहुत ही कम लोग करते हैं। सौ परसेंट में से एक परसेंट ही साधक ऐसा होगा जो मोक्ष और मुक्ति प्राप्ति के लिए और परब्रह्म प्राप्ति के लिए साधना करेगा। बाकी तो सब निन्यानवे परसेंट, निन्यानवे प्रतिशत लोग धन और ऐश्वर्य के लिए ही साधना करते हैं। क्योंकि मनुष्य योनि में जन्म लिया है तो मनुष्य योनि एक कर्म योनि है। जब मनुष्य योनि में आपने जन्म लिया है तो अपने परिवार को पालने के लिए कर्म करना पड़ता है, लिए आपको धन की भी ज़रूरत होती है, ज़मीन जायदाद की भी ज़रूरत होती है। तो धन और ऐश्वर्य को देने वाली साधना जो है वो mahalakshmi yogini की साधना है, जिसमें ज़्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ता बाकी साधनाओं की तरह। शुरुआती दिनों में ही साधकों के बिगड़े काम बनने लग जाते हैं इस साधना से। जिन साधकों पर कर्जा है लोगों का, उनको कर्ज से मुक्ति मिलने लग जाती है धीरे धीरे। और जिन लोगों के व्यापार नहीं चलते उन लोगों के व्यापार चलने लग जाते हैं। जिन लोगों की नौकरी नहीं लगती उन लोगों की नौकरी लगने लग जाती है। सिर्फ चार पाँच दिन के अंदर ही बिगड़े काम बनने चालू हो जाते हैं mahalakshmi yogini की साधना से, क्योंकि ये धन और ऐश्वर्य की देवी हैं। तो बाकी साधनाओं की तरह इस साधना में इतना संघर्ष नहीं करना पड़ता। और बाकी देवियों की जब हम साधना करते हैं, चाहे वो अप्सरा हो, yogini हो, यक्षिणी हो, तो जब हम इन देवियों की साधना करते हैं तो हमारी जब साधना संपूर्ण होने के करीब होती है तब ये देवी हमारी साधना को खंडित कर देती हैं।
हमारी परीक्षा लेने आती हैं और हम अगर उस परीक्षा में सफल नहीं होते तो ये देवी हमारी साधना को खंडित करके हमसे किनारा कर जाती हैं। लेकिन mahalakshmi yogini sadhana में ऐसा नहीं है। महालक्ष्मी योगिनी जी आपकी परीक्षा नहीं लेती। जब आप mahalakshmi yogini sadhana करने बैठेंगे तो बहुत से साधकों को पहले दिन ही अनुभव होने लग जाते हैं, क्योंकि mahalakshmi yogini जो है वो एक yogini है जो अप्सरा और यक्षिणी से भी ऊपर लेवल की शक्ति है। अप्सरा और यक्षिणी yogini से छोटी शक्तियां हैं, जैसे दुर्गा माता है, काली माता है, तो yogini को भी इन दुर्गा माता और काली माता के बराबर का ही दर्जा प्राप्त है। तो yogini शक्ति जो है वो अप्सरा और यक्षिणी से बहुत ऊपर की शक्ति है। और mahalakshmi yogini जी का जो स्वभाव है वो बहुत ही सरल स्वभाव है और बहुत ही भोली है mahalakshmi yogini. तो अपने साधकों की ज़्यादा परीक्षा नहीं लेती। जो साधक इनकी साधना करता है उन पर तुरंत ही मोहित हो जाती हैं, उन, उनको तुरंत ही धन ऐश्वर्य देने लग जाती हैं, धीरे धीरे उनके बिगड़े काम बनाने लग जाती हैं। और mahalakshmi yogini जो हैं वो महालक्ष्मी नहीं है, वो महालक्ष्मी की सेविका हैं। वो एक yogini है जो chausath yogini है। उन chausath yogini में एक mahalakshmi yogini भी हैं जो महालक्ष्मी नहीं बल्कि उनकी सेविका हैं, जो माता महालक्ष्मी के दरबार में उपस्थित रहती हैं और अपने भक्तों की पुकार पर दौड़ी चली आती हैं। और अपने साधक की ये कभी परीक्षा नहीं लेती, ना ही उस ना ही अपने साधक की साधना को खंडित करने की कोशिश करती हैं। कैसा भी साधक अगर इनकी शरण में आता है, चाहे वो भोला भाला साधक हो या वो चालाक हो, ये सबको स्वीकार करती हैं और सबकी मनोकामना पूर्ण करती हैं। इसलिए भारत के ज़्यादातर साधक mahalakshmi yogini sadhana करना ही पसंद करते हैं। ये mahalakshmi yogini जो है ये सवा लाख मंत्र जाप पर सिद्ध होती हैं। अगर आप कम से कम एक दिन में इनका चार हज़ार मंत्रों का जाप करते हैं तो आप चौबीस पच्चीस दिन में ही इनको सिद्ध कर लेंगे। अगर आपकी जाप की क्षमता ज़्यादा है, अगर आप एक दिन में आठ हज़ार मंत्रों का जाप करते हैं तो आप इनको बारह तेरह दिन में ही सिद्ध कर लेंगे। और बारह तेरह दिन के अंदर ही आपकी किस्मत ऐसे पलटेगी कि आप भिखारी से राजा बन जाएंगे। इनका जो मंत्र है बहुत छोटा है। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी इनका मंत्र दिया है। मैंने करीब mahalakshmi yogini के ऊपर तीन वीडियो अपनी पिछली यूट्यूब पर डाली हैं। आप उन वीडियो को देखकर आप वहाँ से मंत्र ले सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तीनों वीडियो के, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लीजिए। फिर भी मैं आपको मंत्र बता देता हूँ। इनका जो मंत्र है बहुत छोटा मंत्र है, आप एक दिन में कम से कम चार हज़ार जाप तो कर ही लेंगे। तो इनका जो मंत्र है वो इस प्रकार है, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। एक बार फिर से बताता हूँ, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। तो ये इनका मंत्र है। और इनकी पूजा कैसे करनी है, इनकी संपूर्ण पूजा विधि मैंने अपनी पिछली तीनों वीडियो में ही दे रखी है, तो डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उन तीनों वीडियो को देख लेना।
और इनकी साधना जो है वो शुक्ल पक्ष के किसी भी शुक्रवार से शुरू की जा सकती है। तो जो साधक इनकी साधना करेगा वो प्रसन्न रहेगा हमेशा, क्योंकि ये अपने साधकों की कभी साधना को खंडित करने की कोशिश नहीं करती, कभी अपने साधकों से किनारा करने की कोशिश नहीं करती और कभी अपने साधकों की परीक्षा नहीं लेती। इनको सभी प्रकार के साधक स्वीकार हैं, जो इनकी शरण में आते हैं वो सभी साधक इनको स्वीकार रहते हैं। जब आप mahalakshmi yogini की साधना करना शुरू करेंगे तो दो दिन में ही आपको ऐसे विचार आने लगेंगे आपके दिमाग में कि आपको क्या काम करना चाहिए, आपको किस तरह के कार्य में हाथ डालना चाहिए जिससे कि आपका मुनाफा हो। आप स्वयं ही आपको ऐसे विचार आने लगेंगे और आप हैरान होंगे कि कभी आप, आपने इतना जीवन व्यतीत कर दिया, कभी आपके दिमाग में ऐसे विचार नहीं आए। जो mahalakshmi yogini की साधना के दो दिन के अंदर ही आपको ऐसे विचार आने लगे हैं कि आपको क्या काम करना चाहिए, क्योंकि वो विचार आपके नहीं होते, वो विचार mahalakshmi yogini अपने साधक के दिमाग में भेजती हैं। वो विचार जो है mahalakshmi yogini के द्वारा ही अपने साधक के मस्तिष्क में आते हैं। तो ऐसे ऐसे विचार आएंगे और mahalakshmi yogini जो आपके मस्तिष्क में विचार भेजेंगी, स्वयं आप उसी राह पर चल पड़ेंगे और आप जिस सुझाए हुए कार्य में हाथ डालेंगे उसमें आपको मुनाफा ही मुनाफा होगा। तो ऐसे ही है mahalakshmi yogini sadhana के चमत्कार। थोड़ा बहुत स्वयं भी आपको विचार करना चाहिए। जैसे आप mahalakshmi yogini की साधना करते हैं तो इनकी साधना आपको रात्रि के दस बजे के बाद करनी है। तो आप जब रात्रि को इनकी साधना करते हैं तो आपको स्वयं भी विचार करते रहना चाहिए। रोज़ इनका मन ही मन मंत्र जाप करें और ये विचार करते रहें कि अब आपको कौन सा कार्य करना है, अब आपको कौन सा कार्य करना है। और साथ में ये प्रार्थना करें mahalakshmi yogini से कि हे माता, हमको कोई ऐसा विचार भेजिए, हमको कोई ऐसा कार्य दीजिए कि हमारी जो आने वाली पुश्त पुश्तें हों, हमारी आने वाली जो पीढ़ियां हों, उनको ज़्यादा संघर्ष करना ना पड़े, वो भी उस कार्य को कर, कर, करें और संपन्न बनी रहें। ऐसा हमें कोई कार्य दीजिए, ऐसा हमें हमें कोई व्यापार दीजिए या ऐसी हमें कोई नौकरी दीजिए। तो आपको ऐसी प्रार्थना करते रहना चाहिए और ये विचार करते रहना चाहिए कि अब आपको कौन सा कार्य करना है, आगे आपको कौन सा कार्य करना है। साथ में ये विचार भी आपको करते रहना चाहिए साधना के टाइम में। तो mahalakshmi yogini ज़रूर आपके साथ चमत्कार दिखाएंगी। और जो लोग नौकरी करते हैं, जिनकी अच्छी नौकरी है, फिर भी वो mahalakshmi yogini की साधना करते हैं और अगर mahalakshmi yogini की कृपा से अगर उनका कोई व्यापार चल जाता है तो वो लोग अपनी नौकरी ना छोड़ें, वो लोग अपनी नौकरी पर ही टिके रहें, अपनी नौकरी करते रहें। अगर mahalakshmi yogini आपको नया व्यापार दे देती हैं तो उस व्यापार में अपने आप अपने पुत्र को उस व्यापार को सौंप सकते हैं या अपनी पत्नी को उस व्यापार को करा सकते हैं, लेकिन आप अपनी नौकरी ना छोड़ें, आप अपनी नौकरी करते रहें और व्यापार में अपनी जगह किसी अपने परिवार के सदस्य को वो व्यापार करने दें।
और आप नौकरी ही करें। तो इससे आपकी नौकरी की जो तनख्वाह होगी वो भी घर में आती रहेगी और व्यापार की तनख्वाह भी आपके घर में आती रहेगी। तो दिन दूनी रात चौगुनी इस तरह से आप तरक्की कर सकते हैं। व्यापार में तो बढ़ोतरी होगी, क्योंकि व्यापार जो है महालक्ष्मी की देन है, तो व्यापार में तो बढ़ोतरी होनी होनी है। लेकिन जो आप नौकरी कर रहे हैं, अगर आप उस नौकरी को छोड़ देते हैं तो उसकी तनख्वाह आनी बंद हो जाएगी। तो आपको धन के रास्ते बंद नहीं करने, इसलिए आप नौकरी करते हुए अगर महालक्ष्मी आपको कोई व्यापार सौंप देती हैं तो आप नौकरी ना छोड़ें, आप नौकरी करते रहें। तो ऐसे हैं हमारी mahalakshmi yogini जी के चमत्कार। तो मित्रों, आपको ये मेरी जानकारी कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिए, उसके लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर जाना ना भूलें, क्योंकि वहाँ भी आपको ऐसे अच्छे अच्छे उपाय देखने को मिलेंगे। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें, ताकि भविष्य में मैं ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आऊँ तो आप लोगों को तो आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, बहुत जल्द मैं एक फिर नई जानकारी लेकर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय गुरुदेव।